हाय एवरीवन, आज मैं बनाऊँगी meethe chawal. इसे हम zarda भी बोलते हैं और ज़्यादातर ये शादियों में बनता है, बट आप घर पर इसे बनाएँ, ये बहुत ईज़िली और यमी डिश है और किसी भी बहुत अच्छी मिठाई को ये कंपटीशन दे सकती है डिश। तो आप लोग एक बार इसे ट्राई करें, बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार ये zarda बनता है चावलों का और कुछ ख़ास इंग्रेडिएंट्स की भी इसमें ज़रूरत नहीं होती, सिर्फ चीनी, चावल और कुछ ड्राई फ्रूट्स और मावा हो तो ये डिश बहुत ही यमी तैयार हो जाएगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं जल्दी से इस यमी सी डिश को। यहाँ पर मैंने दो कप चावल लिए हैं और इसको मैं बहुत अच्छे से वॉश कर लूँगी और उसके बाद इसमें पानी डालकर इसे 30 मिनट के लिए भिगोकर छोड़ दूँगी। आफ्टर 30 मिनट्स इसको मैंने एक पतीले में डाल दिया और दो कप चावल हैं आपके, तो इसमें आप लगभग सात कप पानी ऐड करें, या अगर आपने कटोरी से नापा है चावल तो सात कटोरी पानी इसमें आप ऐड करें इस तरह से। और ये रेसिपी जिस तरीके से मैं बना रही हूँ ये बहुत ही इजी तरीका है। अगर आप अच्छे से मेरी इस रेसिपी को फॉलो करेंगे तो बहुत ही क्विक और बहुत ही ज़्यादा यमी ये रेसिपी बनने वाली है। और उसके बाद मैंने चावल में सात कप पानी डाल दिया और फिर मैंने वन फोर टी स्पून इसमें कलर ऐड किया है। ये जर्दे का कलर आता है मार्केट में, आसानी से अवेलेबल होगा। अगर आप बोलेंगे कि जर्द रंग चाहिए तो बहुत आसानी से आपको मिल जाएगा। और 90% फुल फ्लेम पर इसे हम कुक कर लेंगे और बीच में एक बार हम इसे ज़रूर चलाएँगे और देखेंगे कि ये कुक हुआ कि नहीं। ये देखिए अभी इसमें थोड़ी सी कसर बाकी है तो हम इसे फिर से ढक देंगे और कुछ टाइम के बाद देखेंगे कि ये चावल हमारा 90% कुक्ड हो चुका है। ये देखिए अब हम इसे एक स्ट्रेनर से छान लेंगे। ये देखिए हमारे खिले खिले से चावल हैं और दूसरे भगोने में देसी घी दो चम्मच हम डालेंगे इस तरह से, और चार से पाँच आप इसमें लौंग डाल दें और चार छोटी इलायची, मैंने इन्हें थोड़ा सा क्रश कर लिया है। और उसके बाद हम अपने ये चावल ऐड कर लेंगे। छोटी इलायची और लौंग को कुछ सेकंड के लिए हम फ्राई करेंगे और फिर चावल ऐड करेंगे। और ये फर्स्ट लेयर हमारी लगने वाली है। इसमें वन फोर्थ कप या फिर अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप चीनी ऐड करें।
और चीनी डालने के बाद ये मेरा होममेड खोया है, मावा जिसे बोलते हैं, ये मैंने बिल्कुल फ्रेश बनाया है। और आप देख सकते हैं कितना वाइट वाइट खोया बना है। अगर इसकी रेसिपी चाहिए तो मुझे कमेंट करें, मैं ज़रूर इसकी रेसिपी लाऊंगी। और यहाँ पर मैंने ज़्यादा सा बहुत सारा खोया इसमें ऐड कर दिया है। और ये कुछ ड्राई फ्रूट्स हैं, आप अपनी चॉइस के भी ले सकते हैं। यहाँ पर काजू, किशमिश, बादाम, दालचीनी, ये सारे मिक्स ड्राई फ्रूट्स मैंने इसमें अच्छे से ऐड कर दिए हैं। और ऐड करने के बाद हम इसमें फिर से सेकेंड लेयर लगाएंगे और सेकेंड लेयर का भी सेम प्रोसेस रहेगा। यहाँ पर मैंने कुछ राइस को ऐड किया और उसमें वन टेबल स्पून देसी घी ऐड किया है। अगर आप इस zarda को देसी घी से बनाएंगे तो ये ज़्यादा टेस्टी बनेगा, बट अगर नहीं है तो कोई बात नहीं, आप नॉर्मल घी भी ले सकते हैं। और आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने फिर से वन फोर्थ कप चीनी ऐड की और घर का बना खोया ऐड किया, फिर उसमें कुछ ड्राई फ्रूट्स ऐड करे और इस तरह से हमारी सेकेंड लेयर भी कंप्लीट हो गई है। और इसके बाद अब थोड़े से चावल और बचे हैं हमारे, तो हम उसकी थर्ड लेयर भी लगा लेंगे इस तरह से। ये देखिए, यहाँ पर चीनी ऐड करेंगे हम, फिर हम इसमें खोया डालेंगे और खोया डालने के बाद इसमें ड्राई फ्रूट्स डालेंगे और थोड़ा सा देसी घी और ऐड कर देंगे। आप देख सकते हैं ये कितनी क्विक रेसिपी है, मुश्किल से ये सारा प्रोसेस करने में सिर्फ 10 मिनट लगेंगे आपको और आपकी एक यमी सी sweet dish तैयार हो जाएगी। मिठाइयाँ तो हम मार्केट से लेकर नॉर्मली खाते रहते हैं, बट इस तरह से अगर आप ये zarda तैयार करेंगे तो बहुत ही टेस्टी लगेगा और अपने आप कुछ बनाने का कॉन्फिडेंस ही अलग होता है, उसका टेस्ट ही अलग होता है। तो थोड़ा सा मैंने इसे मिक्स कर लिया है ऊपर ऊपर से, ऐसे किनारे से आप मिक्स करें कि चावल टूटे ना। अब इसे ढककर 10 मिनट लो फ्लेम पर पकने देंगे। आप देख सकते हैं आफ्टर 10 मिनट्स ये हमारा यमी सा zarda तैयार हो गया है। और ये देखिए कितने खिले खिले से चावल हैं और पूरे में इसकी खुशबू महक रही है। बहुत ही ज़्यादा यमी बना है ये zarda, तो आप लोग भी ज़रूर ट्राई करें। और अगर ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। And thank you so much for watching my videos.